हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे अपने YouTube channel fantasy sports 11 पे। सो गाइस, इस वीडियो में बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया टी टेन का। दोस्तों ये तीसरा मुकाबला खेला जाना है Vienna CC वर्सेस गाइस यहाँ पे Austrian Cricket Tigers के बीच में। गाइस अगर बात करो तो इस मैच के अंदर मैं कहूँगा कि आपके जितने पैसे हैं काफ़ी अच्छी खासी आप इन्वेस्टमेंट इस मैच में कर सकते हैं। मीन्स क्या मैं कहूँ तो दोस्तों अपने वॉलेट का आप 80 टू 90 परसेंट इस मैच के अंदर चाहो तो आसानी से जो इन्वेस्ट कर सकते हो। इस मैच में आपको मैं हाई विनिंग के चांसेस ईजिली आपको बता दूंगा कैसे बने हैं, किस तरह से आप इस मैच में जैकपॉट विनिंग आसानी से कर पाएंगे। पूरा वीडियो लास्ट तक देख लेना, उसके बाद दोस्तों आपको खुद ही दोस्तों knowledge मिल जाएगी team किस लेवल पर आपको बनाना है, कैप्टन वाइस कैप्टनशिप किसको रखना है और कौन से प्लेयर ऐसे हैं जो कि इस मैच आपको ग्रैंड लीग तक विन करा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ज़्यादा टाइम न बर्बाद करते हुए आगे हम बढ़ते हैं स्टैट्स की तरफ, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा और गाइस ऐसे इन्फॉर्मेशन आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर आपको करना है क्या, सिंपली हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि आप हमारे साथ आप डेली जुड़े रहें और डेली जैकपॉट अर्निंग करते रहें। सो गाइस आप सभी को पता है कि ये मुकाबला जो है शाम के चार बजे से खेला जाना है इंडियन टाइमिंग के बेस पे। वहीं दोस्तों बात करें तो आप यहाँ पे जो देख सकते हैं कि विनिंग के जो चांसेस है ना 90 परसेंट चांसेस है कि इस मैच के अंदर Austrian Cricket Tigers की team मैच विन कर जाएगी। 90 के दोस्तों मैं कहूँगा कि 98 परसेंट इस मैच में चांसेस हैं कि ये team आसानी से मैच विन कर जाएगी। गाइस बात करते हैं यहाँ पे अब रिसेंटली परफॉर्मेंस दोनों team की। तो दोस्तों दोनों team के रिसेंट परफॉर्मेंस आप चेक करेंगे तो यहाँ पे जो ACT की team से जो कि इस मैच के लिए काफ़ी ज़्यादा हमारी फेवरेट team है, आप इनका लास्ट के मैचेस के ये देख सकते हैं स्कोरिंग पाँच में से दो विन है तीन लॉस है। लेकिन दोस्तों ये तीन मैच जो लॉस किया ना वो दोस्तों सामने वाली team काफ़ी बेहतरीन, जैसे कि बात करूँ टी डब्ल्यू की team ना दोस्तों काफ़ी बेहतरीन, अगर इस सीजन के अंदर आप देखेंगे काफ़ी बेहतरीन इनके जो Playing 11 रहेगी, काफ़ी अच्छी इनकी लाइनअप इस मैच में काफ़ी अच्छी विनिंग आपको कराऊंगा मैं जब टी डब्ल्यू के मैचेस भी होंगे। लेकिन दोस्तों अभी जो मैच हमारा रहेगा ACT यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट के बारे में, तो यहाँ पे इनकी हम विनिंग करेंगे काफ़ी शानदार। आगे हम बात करें तो दोस्तों नेक्स्ट हमारी team है VCC के। तो दोस्तों इनकी team के भी आप परफॉर्मेंस आप चेक कर सकते हो, लास्ट के मैचेस के पाँच में से इन्होंने भी दो विन किया तीन लॉस है। वहीं कैसे अगर बात करें हेड टू हेड मुकाबले के बारे में, तो हेड टू हेड में केवल एक मुकाबला भी रिसेंटली खेला गया जिसमें दोस्तों यहाँ पे ACT की team ने मैच विन किया था और काफ़ी शानदार विन किया था। गाइस एक सौ बत्तीस रन का टोटल किया था चार विकेट के नुकसान पे। और काफ़ी दोस्तों यहाँ पे देखा जाए सामने वाली team जो है अठहत्तर सतहत्तर रन ही बना पाई थी केवल दस ओवर में, वो भी आठ विकेट गिर गए थे। तो दोस्तों कहीं ना कहीं इनकी लाइनअप जो है ना ACT की काफ़ी बेहतरीन है। इसके बेस पे आपको मैंने बोला कि इस मैच यहाँ पर हाई इन्वेस्ट कर सकते हो आसानी से। अब दोस्तों आगे मैं बात करता हूँ team की स्ट्रेंथ। आप देख सकते हैं कि दोस्तों लास्ट के जो दो साल है उसमें से कैसे कैसे इनके परफॉर्मेंस रहे हैं और किस यहाँ पे स्ट्रॉन्ग लाइन ऑफ बैटिंग की भी रहती है और बॉलिंग की भी जो है ACT के। वहीं दोस्तों देखते हैं VCC की team ना पहले बैटिंग करते हुए थोड़ा अच्छा परफॉर्मेंस कर जाती है, लेकिन सेकंड बैटिंग करनी होती है तो इनके चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम हो जाते हैं विनिंग के। अब गाइस आगे जो मैं बात करने वाला वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, तो ये आप आपने ध्यान से देखना है।
सो गाइस यहाँ पे मैं बात करता हूँ सबसे पहले जो है Playing 11 क्या रहेगी, प्लेयर के परफॉर्मेंस क्या, उसके बाद दोस्तों मैं आपको कुछ ऐसे जो टिप्स देने वाला हूँ ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग में दोनों जगह पे आप आसानी से जो जैकपॉट विनिंग कर लेंगे, क्योंकि मैं आपको वो प्लेयर्स बताऊंगा गाइस जो कि हमेशा ही काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस के, रिसेंट परफॉर्मेंस का गजब का है, कैप्टन वाइस कैप्टनशिप आप उसको बना सकते हो। और बहुत सारे लोगों ने दोस्तों गलत प्लेयर को अपनी टीम में लेकर उसको कैप्टन वाइस कैप्टनशिप कर दिया, लेकिन आपको पब्लिक सिलेक्शन के पीछे बिल्कुल भी नहीं जाना है। गाइस यहाँ पे आपको बता दूँ, यहाँ पे डैनियल जो है, Daniel Eckstein को दोस्तों बहुत सारे लोगों ने I think forty percent plus लोगों ने इसको कैप्टन वाइस कैप्टन कर रखा है, लेकिन आपको ये गलती नहीं करना है। आपको दोस्तों किसे कैप्टन करना है किसे वाइस कैप्टन, मैं आपको ये पूरी वीडियो के अंदर डिटेल में बताने वाला हूँ। यहाँ पे पहले आप देख लीजिए Playing 11 क्या है। यहाँ पे Vienna CC की अब्दुल्ला आपको ओपन करते नजर आएंगे आर्सेनल आरिफ के साथ, जेसन आपको वन डाउन खेलते नजर आएंगे। मार्क सिम्पसन दोस्तों एक बेस्ट जो है टी टेन का प्लेयर है, इसको अपनी टीम से बिल्कुल भी स्किप मत करना। चाहो तो अपनी ग्रैंड लीग की टीम में इसको कैप्टन वाइस कैप्टनशिप ट्राई कर लो, क्योंकि ये प्लेयर ना काफ़ी दोस्तों हाई लेवल का है। तेईस मैच खेला है, तीन सौ बहत्तर रन है, इक्कीस विकेट भी निकाल चुके हैं। वहीं दोस्तों अब्दुल्ला भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनतीस मैच खेल चुके हैं जहां पे गए इस प्लेयर ने तीन सौ चालीस रन और छत्तीस विकेट निकाला हुआ है। इस दोनों प्लेयर की बात करूँ तो टी टेन में इनके काफ़ी शानदार रिकॉर्ड है और इस टीम के जो स्ट्रॉन्ग है ना स्ट्रेंथ इन दोनों से बनी हुई है। आगे हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे कॉन्टर नॉरिस विकेट के प्लेयर है, अच्छे खासे रहेंगे। अगर इसकी टीम दोस्तों बैटिंग करती है फर्स्ट इनिंग में तो यहाँ पे इसकी बैटिंग जरूर आएगी और ये आपको अच्छी खासी बैटिंग करके दे सकते हैं। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आप विकेट कीपर सेक्शन में इसके साथ ही लीड करो। हिमांशु झा की बात करूँ, बैटिंग काफ़ी नीचे आती है, उतना खासा इंपॉर्टेंट है नहीं। आप स्कोरिंग देख सकते हैं पंद्रह में बीस और तीन विकेट जो इसने निकाला हुआ है। डैनियल की बात करूँ, बारह मैच है, दो सौ इकतीस रन है और यहाँ पे ग्यारह विकेट है। नीचे खेलने आता है, हिटिंग करता है, रन बना देता है, लेकिन दोस्तों इतना भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप इसको कैप्टन वाइस कैप्टन कर दो अपनी टीम में। तो इसको कैप्टन वाइस कैप्टन करने का कोई मतलब नहीं बनता है। गाइस मैं आगे आपको बताऊंगा कौन सा प्लेयर इंपॉर्टेंट है, अगर वो आपने देख लेना गाइस आगे जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसके बेस पर आपका सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे कि मैंने कैप्टन वाइस कैप्टनशिप जो है डिफरेंट क्यों रखे है, क्यों मैं दोस्तों यहाँ पे फेवर कर रहा हूँ ACT की टीम को, क्यों मेरे लिए इंपॉर्टेंट है ये मैच, क्यों मैं कह रहा हूँ कि आपको हाई इन्वेस्ट इस मैच में करना है। सो नेक्स्ट अब बात करते हैं दोस्तों अली रहीमी इस मैच के बॉलिंग डिपार्टमेंट चौदह मैच में सॉरी कि सत्रह मैच में चौदह विकेट निकाले। जाहिद ज़ादरान दोस्तों इंपॉर्टेंट रहेंगे, उनतीस मैच है, यहाँ पे उन्नीस विकेट दो सौ चौहत्तर रन स्कोर किया। दोस्तों ये जो प्लेयर है ना बॉलिंग डिपार्टमेंट सबसे बेहतरीन हो सकता है जीएल के लिए एक ट्रम्प पिक, क्योंकि इसका आपको बात करूँ काफ़ी कम लोगों ने लिए है। बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेता है, बैटिंग का मौका जैसा कि दोस्तों डैनियल है ना सेम यहाँ पे जावेद ज़ादरान है। अगर दोस्तों आप तुक्के में अपनी टीम का कैप्टन इसको बना लो डैनियल को, तो उसके जगह पर आप जावेद को ही क्यों नहीं बना ले रहे हो, क्योंकि दोनों का परफॉर्मेंस सेम ही रहता है। बता दूँ आपको दोनों काफ़ी नीचे बैटिंग करने आते हैं, हिटिंग करते हैं तो स्कोर कर जाते हैं, बाकी बॉलिंग दोनों करेंगे तो उसके बेस पर अगर आप ऐसी नहीं चाहिए तुक्के पर टीम बना रहे हो तो आप इसको कैप्टन वाइस कैप्टन करना, अदरवाइज दोस्तों मैं आपको जो प्रूफ देने वाला हूँ वो आपके लिए बहुत बेस्ट है, आगे आपने देख लेना अभी। नेक्स्ट हम बात करते हैं अजीत का रहेंगे और दोस्तों सोमिम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बॉलर है और काफ़ी ज़्यादा टी टेन के एक्सपीरियंस गेंदबाज है, तो इसको अपनी टीम में जरूर लेकर चलना। गाइस हम बात करते हैं यहाँ से आपके लिए टीम में कौन कौन से होने चाहिए स्मॉल लीग में। टॉप ऑर्डर की मैं दोस्तों बात करूँ तो ये दोनों प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है। मार्क सिम्पसन आपके लिए बेहतरीन चॉइस रहेंगे। वहीं गाइस बात कर लेते हैं तो यहाँ पे सा, Shahil Momin को अपनी टीम में जरूर लेना, मीन्स कि ये चार प्लेयर ना खास करके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप यहाँ पे पिक करें डैनियल को तो ये आपकी ओन चॉइस है, नहीं तो दोस्तों मैं तो कहूँगा इसकी जगह पे आप जावेद जादरन के साथ जाओ, क्योंकि दोस्तों ये प्लेयर भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन आप एक काम कर सकते हैं कि सेफ थोड़ा खेल करके डैनियल के साथ टीम को लीड कर सकते हैं, क्योंकि ये प्लेयर सभी की टीम में लगभग होगा ही, तो इससे आपको कोई नुकसान नहीं हो। अगर सामने वाले का कैप्टन भी है तो भी आपको कोई नुकसान नहीं होगा, क्योंकि इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसका रोल इस मैच में होने वाला नहीं है। अब दोस्तों मैं बात कर लेता हूँ जीएल के बारे में आपको बता चुका हूँ, जेसन को ट्राई कर सकते हैं। उसका दोस्तों यहाँ से मैंने बॉलिंग से आपको बताया था कि दोस्तों इस मैच के अंदर आप डैनियल और दोस्तों जावेद रहते हैं जीएल के लिए स्पेशल बन सकते हैं। आगे के समय बात करते हैं नेक्स्ट हमारे पास रहते हैं दोस्तों ये रहेंगे अली, तो जो इन प्लेस के साथ आप जेल में रिस्क ले सकते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन से दोस्तों यहाँ पे बना सकते हो, मार्क सिंपल काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है ग्रैंड लीग के लिए। आर्सलन आपके लिए अच्छे पिक हो सकते हैं ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टनशिप का। वहीं दोस्तों यहाँ पे जो अब्दुल्ला भी ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टनशिप का बेस्ट प्लेयर बन सकता है। आगे मैं बात करने वाला सबसे इंपॉर्टेंट है कि अगर अभी तक आप लोगों ने Telegram Channel पर हमारे नहीं ज्वाइन किया हुआ तो यहाँ पे ज्वाइन कर लो, क्योंकि यहीं पे आपको फाइनल जो टीम होती है स्मॉल लीग के टॉस के बाद सीधे टेलीग्राम पे दी जाती है। तो यहाँ ज्वाइन कर लो, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिससे आसानी से आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे और डेली आसानी से जैकपॉट विनिंग कर पाएंगे। तो फटाफट से Telegram Channel को जो है ज्वाइन कर लो। आगे हम दोस्तों बात करते हैं Austrian Cricket Tigers के बारे में। ये जो टीम है ना बहुत शानदार है, स्ट्रॉन्ग इनकी लाइनअप रहेगी इस मैच में, आसानी से आप जैकपॉट विनिंग कर पाओगे। तो चलिए यहाँ बात करते हैं Mirza Ahsan, ओपन बैट्समैन है, आदिल इकबाल के साथ करेगा ओपनिंग। दोनों का आप स्कोरिंग चेक कीजिएगा दोस्तों। यहाँ पे 48 मैच खेले, छः सौ तिरसठ मैच है, चौंतीस विकेट निकाला है। आदिल इकबाल की बात करूँ उनतालीस मैच में चार सौ ग्यारह रन है और तीस विकेट निकाला है। दोनों ओपनर काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करे, रिसेंटली टी टेन के मैचेस जो खेले हैं। Imran Asif दोस्तों इस प्लेयर का सिलेक्शन आप जाकर देखो, बहुत ही ज़्यादा लो इसका सिलेक्शन हो रखा है। अभी दोस्तों इसका स्टैट्स देखो, इकतीस मैच में बीस विकेट है, चार सौ इकहत्तर रन है। और आगे जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहेगा। गाइस Balwinder Singh देख सकते हैं, इसने सैंतीस मैच में छः सौ चौदह रन उन्नीस विकेट निकाला है। और उमर उमैर तारिक अड़तीस मैच खेला, बाईस विकेट एक सौ इकसठ रन है। तो दोस्तों ये आप देखो पहले जो चार है यही प्लेयर्स इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं कि हमें इसको अपनी टीम में ज़रूर लेके चलना, चाहे इसकी टीम पहले बैटिंग कर रही हो चाहे सेकंड इनिंग में बैटिंग कर रही हो, क्योंकि ये दोनों ऐसे प्लेयर्स, चारों प्लेयर्स ऐसे हैं जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टनशिप का रोल भी आप इनके साथ लीड कर सकते हो। आगे बात करूँ उमैर तारिक को भी काफ़ी कम लोग ट्राई करेंगे। दोस्तों ये प्लेयर ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, गेम चेंजर खिलाड़ी है दोस्तों। डेथ ओवर्स में खास करके बॉलिंग करता है, विकेट आसानी से ले जाता है। तो इसको अपनी टीम में ना लेकर आप खुद ही गलती करोगे, इसका लॉस के कारण आप खुद बनोगे, क्योंकि ये प्लेयर आपके एक टॉप प्लेयर रहने वाला है। आदिल अफजल दोस्तों बॉलिंग के लिए एक अच्छे खासे प्लेयर माने जाते हैं, तेईस मैच में पंद्रह विकेट निकाला है, हालांकि उतना अच्छा भी रिसेंटली परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन प्लेयर अच्छे खासे हैं, कैसे बता दूँ। नेक्स्ट हमारे पास रहते हैं आसिफ हो गए, अजहर अजहर महमूद हो गए, उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं नहीं दोस्तों। बता दूँ आगे हमारे पास एहसान यूसुफ है, सबसे बेहतरीन खिलाड़ी हैं, चौदह मैच में एक सौ चौंतीस विकेट है और तेरह यहाँ पे इसने सॉरी तेरह विकेट है, एक सौ चौंतीस रन इसने बनाए हुए हैं। नेक्स्ट के दो प्लेयर है उतने ज़्यादा बेहतरीन है नहीं। आदिल तारिक को ट्राई कर सकते हो, एक अच्छे गेंदबाज है, इकोनॉमिकल गेंदबाज है, विकेट काफ़ी आसानी से इनको मिल जाता है कई बार, तो एक इंपॉर्टेंट रोल कर सकते हैं इस मैच के अंदर। आगे दोस्तों मैं बात करूँ यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर कौन कौन से रहते हैं, तो दोस्तों टॉप के चार प्लेयर आपके लिए सबसे ज़्यादा बेहतरीन है। उमैर तारिक को अपनी टीम में जरूर लेकर चलना आपने। बात करें अब बॉलिंग डिपार्टमेंट, इसके पाँच तो मैंने आपको ऊपर ही बता दिया, बॉलिंग डिपार्टमेंट किस किस को लेकर चलना है तो गाइस यहाँ से आपको बता दूँ आदिल तारिक को ट्राई कर सकते हो और आदिल अफजल आपके लिए बेस्ट रहेंगे। यहाँ पे आदिल तारिक की जगह पे आप दोस्तों एक काम जरूर करना कि एहसान यूसुफ को ले लो, ये प्लेयर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैगा। तो ये टोटल मैंने आपको सात प्लेयर ऐसे बता दिए जो कि इस मैच के लिए आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको अपनी टीम में स्मॉल लीग में जरूर लेना, ग्रैंड लीग के लिए भी इंपॉर्टेंट है। और अब बात करता हूँ मैं आगे सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है जो कि मैं आपको इतनी देर से बताने की कोशिश कर रहा था। सो गाइस अब हम बात करते हैं वो जो आपके मैं बताना चाहता हूँ। सो दोस्तों यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं ऑल प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स जो कि टी टेन में अभी दोस्तों यहाँ पे रिसेंटली परफॉर्मेंस किया और Dream11 ने कैसे कैसे पॉइंट दिए हैं। बैटिंग डिपार्टमेंट में Baljinder Singh ACT के टीम की तरफ से आप इनके रिसेंट परफॉर्मेंस देखो, चौहत्तर पॉइंट दिए, तिरसठ पॉइंट, उनतीस पॉइंट, एक सौ पैंसठ पॉइंट और उनतीस पॉइंट। लास्ट के पाँच मैचेस के इनके रिकॉर्ड है। गाइस यहाँ बात करते हैं, जैसा कि बताऊँ डैनियल को बहुत सारे लोगों ने कैप्टन वाइस कैप्टनशिप किया, लेकिन मैं इसको टीम में नहीं ले रहा हूँ। इसका कारण गाइस रिसेंटली परफॉर्मेंस बिल्कुल ही डाउन चल रहा है, प्लेयर अभी दोस्तों उतने अच्छे फॉर्म में है नहीं, जिसके कारण मैं इसको स्किप करके चल रहा हूँ। अब्दुल्ला की बात करें, लास्ट के पाँच मैच के इसके रिकॉर्ड आप चेक कर लो। उसका दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं एहसान यूसुफ का रिकॉर्ड चेक कर लो। उसका दोस्तों यहाँ पे यह है आदिल इकबाल की बात करें तो इस प्लेयर के बैटिंग डिपार्टमेंट भी उतना अच्छा चल नहीं रहा, लेकिन इस प्लेयर इंपॉर्टेंट है, बॉलिंग से विकेट आपको आसानी से निकाल कर दे दे रहा है। अब दोस्तों नेक्स्ट मैं बात करता हूँ आगे जो हमारी टीम रहने वाली टीम के प्लेयर्स हैं उनके ऊपर बात कर लेते हैं। एस सोमन की बात किया था VCC का एक बेहतरीन गेंदबाज है गाइस, बॉलिंग इनकी काफ़ी शानदार है टी टेन के अंदर, तो ये बात जरूर ध्यान रखना, आप इनका रिसेंट रिकॉर्ड भी देख सकती हो। उसके बाद मैं बात करता हूँ अफजल के बारे में, इसका रिकॉर्ड आप देख सकते हैं लास्ट के चार मैच हालांकि फ्लॉप है लेकिन प्लेयर अच्छे खासे हैं। और गाइस यहाँ पे विकेट कीपर सेक्शन में जो है ए, ए चौधरी का रिकॉर्ड, तो आप देख लो इनका परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है, जिसके कारण मैंने आपको पहले ही बता दिया था ऊपर से कि इनके जगह पे आपने नॉरिस को ट्राई करना है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि विकेट कीपर सेक्शन की तरफ से। अब दोस्तों यहाँ पे बैटिंग डिपार्टमेंट देख लो, एम एहसान का बोला था, मार्क सिम्पन का बोला था और दोस्तों Imran Asif, इनके आप स्टैट्स खुद ही देख लो गाइस। Imran Asif की जो सिलेक्शन है ना बहुत ज़्यादा कम है, लेकिन इस प्लेयर का आप जो परफॉर्मेंस चेक कर लो और मार्क सिम्पन का परफॉर्मेंस चेक कर लो, साथ ही गाइस यहाँ पे जो है एम एहसान को भी देख लो। गाइस ये प्लेयर्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बार बार मैंने आपको इसीलिए बोला है कि आपको इन प्लेयर्स के साथ अपनी टीम को लीड करना है जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और मैंने उमैर तारिक की बात की थी, इस प्लेयर का रिकॉर्ड आप देख लो गाइस, लास्ट के चार मैच कंटिन्यूसली काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस रहा, एक मैच जो फ्लॉप रहा था। बाकी दोस्तों ये प्लेयर्स आपके लिए कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अब आपको खुद ही पता लग ही चुका होगा। इसके अलावा अब नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं अपनी टीम के बारे में, फिर दोस्तों हम बाकी सो गाइस बात करते हैं यहाँ पे अपनी टीम के कैप्टन वाइस कैप्टन देख सकते हैं आप हमारी टीम में जो रहने वाले हैं आई आसिफ और बलजिंदर सिंह। बाकी टीम की स्टेट सब देख लीजिए, सब कुछ आपको पता लग चुका है। आपका कॉम्बिनेशन बताओ, सात चार का कॉम्बिनेशन मैं लेके चलने वाला इस टीम में। वहीं के बात करें नॉरिस को ट्राई किया विकेट के बाद बैटिंग सेक्शन में चार प्लेयर हैं, एम एहसान और उसके बाद आई आसिफ रहने वाले और दोस्तों मैंने जो मार्क सिंपल को ट्राई किया और बलजिंदर सिंह को। दोस्तों आप एक चेंज कर सकते हो, सेफ खेलना चाहते हो एम एहसान की जगह पर डैनियल को अपनी टीम में लेकर चल सकते हो, जो कि बहुत सारे लोगों का कैप्टन वाइस कैप्टन रहेगा, तो आपको जो है एक सेफ पिक मिल जाएगा स्मॉल लीग में। ऑलराउंड डिपार्टमेंट में ये तीनों प्लेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, तो मैं तीनों को अपनी टीम में लेकर चल रहा हूँ। बॉलिंग डिपार्टमेंट से दोस्तों मैंने यहाँ पे अब्दुल्ला को ट्राई किया, सोमी मोमी को रखा है और यहाँ पे मैंने आदिल अफजल को ट्राई किया। ये हमारे दोस्तों इनिशियल टीम में टॉस का दोस्तों कुछ चेंज होगा तो आपको फाइनल टीम पता है कहाँ मिलती है, टेलीग्राम पे। तो टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको टॉप पे। चेंजेस आपको बता चुका हूँ, एम एहसान का ही करूँगा, बाकी मेरे जो सेम Playing 11 रहेगी। अगर दोस्तों कोई प्लेयर मिसिंग होता है तो वो मैं आपको फाइनल भी अपडेट टेलीग्राम पे ही दे दूँगा। सो कमेंट करके बताओ आपको वीडियो कैसी लगी है दोस्तों। कमेंट में दोस्तों जरूर लिखना कि टीम आपको कैसी लगी और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन जरूर कर लेना। तो मिलते हैं फिर ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।